हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं exercise 10.5 का क्वेश्चन नंबर थर्ड देखते हैं क्या है। In the given figure angle P Q R equal to 100 degree. जो एंगल पी क्यू आर है ये वाला एंगल 100 डिग्री गिवन है। Where P Q and R are point on a circle, P Q R जो है पॉइंट है हमारे सर्कल के ऊपर, तो देखो पी पॉइंट भी सर्कल के ऊपर है, क्यू पॉइंट भी सर्कल के ऊपर, आर पॉइंट भी सर्कल के ऊपर। विद सेंटर ओ, जिसका सेंटर क्या है, सर्कल का सेंटर ओ है। तो हमने फाइंड आउट करना है angle O P R. O P R का मतलब जो बीच में वैल्यू होती है, जो अल्फाबेट होता है, वही एंगल फाइंड आउट करना होता है। तो ओ पी आर ये पूरा एंगल हमने फाइंड आउट करना है कि ये एंगल जो होगा वो कितने डिग्री का बनेगा। ठीक है, तो चलिए देख लेते हैं कैसे फाइंड आउट करेंगे। सबसे पहले लिखेंगे गिवन क्या है। गिवन है हमें angle P Q R 100 degree given है, लिख दिया हमने। टू फाइंड, फाइंड आउट क्या करना है वो देखते हैं। एंगल ओ पी आर ये हमने फाइंड आउट करना है कि कितने डिग्री का होगा। प्रूफ देखते हैं इसका कैसे करेंगे। सबसे पहले देखो बात करते हैं यहाँ पे, ये अगर 100 डिग्री हमें गिवन है, ठीक है, तो इसकी हेल्प से हम क्या फाइंड आउट कर सकते हैं। इसकी हेल्प से मुझे ये एंगल मिल सकता है, ये एंगल, क्योंकि देखो यहाँ पे जो एंगल बनेगा ऑन the circle, centre पे जो एंगल बनेगा वो डबल बन जाएगा। तो ये 100 डिग्री है तो ये कितना होगा, 200 डिग्री होगा। क्लियर है आपको? ये चीज तो पता है कि सेंटर पे जो एंगल बनता है वो डबल होता है ऑन the circle का। तो इसका रिफ्लेक्स एंगल बनेगा यहाँ पे। ये मत सोचना कहीं ये सोचो कि सर ये एंगल बन जाएगा डबल, नहीं। तो ये इस तरफ है तो इसी तरफ, ये नीचे की तरफ बना हुआ है तो नीचे की तरफ ही बनेगा। तो यहां पे क्या लिखेंगे, reflex of angle P O R, reflex of angle P O R. Reflex का मतलब होता है पीछे की तरफ बना हुआ, इज इक्वल टू किसके हो जाएगा, twice of angle P Q R, इस एंगल का डबल। तो कितना आ गया यहाँ पे, ट्वाइस ऑफ पी क्यू आर कितना है, 100 डिग्री। तो हमारा एंगल जो आ गया वो कितना आ गया, 100 इंटू टू, 200 डिग्री। अब ये एंगल आ गया हमारे पास 200 डिग्री, तो इसकी हेल्प से हम ये एंगल भी तो फाइंड आउट कर सकते हैं। पूरा का पूरा कितना एंगल होता है, 360, तो ये कितना आ जाएगा हमारा, 360 में से 200 सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, angle P O R is equal to किसके हो जाएगा, 360 माइनस में रिफ्लेक्स ऑफ एंगल पी ओ आर, किसके इक्वल आ गया, 360 माइनस में 200 इज इक्वल टू कितना आ गया हमारा, 160 डिग्री। तो एंगल पी ओ आर आ चुका हमारा, कितना आ गया, 160 डिग्री। ये एंगल आ गया 160 डिग्री।
क्लियर है, अब कोई डाउट नहीं होगा। अब नेक्स्ट चीज देखते हैं, PO is equal to किसके है, OR के। जो PO है ये रहा OP, OR के इक्वल है, दोनों रेडियस हैं, ये क्या है, रेडियस ऑफ सर्कल। तो OP के सामने वाला एंगल और OR के सामने वाला, ये एंगल और ये एंगल क्या होंगे हमारे, देखो इस साइड के सामने वाला एंगल ये, इस साइड के सामने वाला एंगल ये, ये एंगल और ये एंगल इक्वल होंगे। तो यहां पे क्या लिख देंगे, angle OPR is equal to किसके हो जाएगा, एंगल ORP के। यहां पे रीजन भी लिखना चाहो तो लिख सकते हैं, as PO is equal to OR, दोनों अपोजिट साइड इक्वल है तो अपोजिट एंगल भी क्या होंगे, इक्वल। अब करना कुछ नहीं है, बिल्कुल सिंपल तरीका है, by angle sum property, by angle sum property in triangle OPR के अंदर एंगल OPR प्लस में एंगल PRO प्लस में angle POR is equal to किसके हो जाएगा, 180 डिग्री। मतलब इस एंगल का सम, इसका सम और इसका सम 180 होगा। OPR देखो किसके इक्वल है हमारा, OPR ORP के इक्वल है, तो यहाँ पे OPR को एज इट इज रख देते हैं, OPR प्लस में PRO, PRO, PRO OPR के इक्वल है तो इसको भी लिख देते हैं OPR, और ये POR क्या है 160, इसको रख दिया 160 degree is equal to 180 degree. Clear है। तो यहां से देखो एंगल OPR और OPR कितना हो गया, twice of angle OPR is equal to क्या हो जाएगा 180 डिग्री माइनस में 160 डिग्री। तो twice of angle OPR is equal to किसके आ गया, 180 में से 160 गया 20 डिग्री, तो angle OPR is equal to क्या आ गया 10 डिग्री। 2 से इसको डिवाइड कर देंगे तो OPR is equal to 10 degree is equal to किसके हो जाएगा, एंगल PRO के। मतलब ये भी 10 डिग्री आ चुका हमारा, ये भी 10 डिग्री आ चुका। तो हमने कौन सा एंगल फाइंड आउट करना था, OPR एंगल ही फाइंड आउट करना था। स्टार्टिंग में हम पूरा कंप्लीट एंगल लिख गए थे, तो OPR क्या है हमारा, यही एंगल है बस। तो हमने OPR को फाइंड आउट कर लिया, कितने डिग्री आ गया, 10 degree. This is the answer. I hope आपको समझ में आ गया होगा। स्टार्टिंग में मैंने यहाँ पे ये मार्क कर दिया था, OPQ गलती से मार्क हो गया था, तो OPR ये एंगल फाइंड आउट करना था, ये 10 डिग्री आ चुका हमारा। कोई डाउट लगे तो मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, अदरवाइज इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you students for watching this video. Thanks.